माधव वंदित विमल पद पुण्य पयोनिधिनन दोष दहन गुण गहन घन हरि करि हरि अरहन। स्वानुभूति रमनी रमन जगनायक जयवंत। सिद्ध शुद्ध साधित सहज स्वरस सुधारस धार। समय सार शिव सर्वगत। जैनी बानी विविध विधि वर्णत विश्व प्रमाण। स्यात्पद मुद्रित अहित हर करहु सकल कल्याण। मैं नमो नगन जैन जन ज्ञान ध्यान धन लीन। मैन मान बिन दान धन एन हीन तन छीन। यह विधि मंगल करन ते सब विधि मंगल होत। होत उदंगल दूरी सब तम ज्यो भानु उद्योत। होत उदंगल दूर सब तम ज्यो भानु उद्योत। शाम के समय पर अपनी गुणस्थान विवेचन विषय पर कक्षा चल रही है। गुणस्थान विवेचन के अंतर्गत प्रथम गुणस्थान की चर्चा अपनी हो चुकी है। प्रथम गुणस्थान का पूरा वर्णन होने के बाद उसकी परिभाषा, भेद प्रभेद, गमनागमन आदि जानने के बाद अब प्रकरण अपना आता है दूसरे गुणस्थान का, जिसका नाम है सासादन सम्यक्त्व। किसी ने प्रश्न किया था कि मिथ्यात्व गुणस्थान की चर्चा हो गई, लेकिन ये भी बता दें कि मिथ्यात्व को छोड़ने का उपाय क्या है। यद्यपि अपने इस कक्षा के अलावा जितने भी प्रवचन और कक्षाएँ चल रही हैं, सभी कक्षाओं में और प्रवचनों में द्रव्यानुयोग की मुख्यता से सर्वत्र उपाय बताया ही जा रहा है।
इसलिए यहाँ अलग से विस्तार की ज़रूरत नहीं समझ में आती है। तथापि बहुत सरल और एक ही उपाय है कि प्रथम भूमिका में सबसे पहले शास्त्र स्वाध्याय करके वस्तु स्वरूप का निर्णय करें। तत्व व्यवस्था को जाने, षड द्रव्य को जाने, पाँच अस्तिकाय को जाने और स्वाध्याय करते हुए वस्तु स्वरूप को जानने के बाद अपने आप ही सारी मान्यताएँ स्पष्ट हो जाती हैं, क्या सही है और क्या गलत है, इसका निर्णय अपने आप हो जाता है। अपन लोगों की, अधिकतम लोगों की ऐसी आदत होती है कि हम दूसरे से पूछ पूछ के निर्णय करते हैं, लेकिन उसका प्रथम उपाय पूछ पूछ के निर्णय करना नहीं है। सबसे पहले स्वयं अध्ययन करें, फिर समझ में ना आए तब पूछने के बाद चर्चा करने का प्रयास करना चाहिए। स्वाध्याय के जैसे पाँच अंग कहे हैं, वाचना, प्रक्षणा, अनुप्रेक्षा, आमनाय और धर्मोपदेश। सबसे पहले वाचना कहा कि स्वयं वाचें, वाचना माने पढ़ें, स्वयं ही पढ़ें और पढ़ने के बाद उसमें से कोई चीज़ समझ में ना आए तब उसको पूछें। नंबर तीन पर है अनुप्रेक्षा। अनुप्रेक्षा माने बार बार चिंतवन करना। जो विषय हमें समझ में आ गया, चर्चा से समझ में आ गया, प्रश्नोत्तर से भी समझ में आ गया, उसको बार बार चिंतन में लेवें। और जब चिंतन के द्वारा जब बात पूरी स्पष्ट हो जाए, उसके बाद उसको अच्छे से ध्यान में रख लें, याद कर लें, उसका नाम है आमनाय। और जब चार चीजें हो जाएँ, वैसे अपन अपना स्वयं का काम करना हो तो अपने लिए तो चार ही काम के हैं। वो जो पाँचवें नंबर का है वो तो दूसरे के काम का है। कौन सा? धर्मोपदेश। वो तो दूसरों की भलाई के लिए है। यदि हमें अपना भला करना है तो इन चार अंगों से अपना भला कर लें। लेकिन कई बार ऐसा भी हो जाता है कि चार अंगों पे तो चलते नहीं हैं लोग और पाँचवें नंबर के अंग से शुरू करते हैं। कहाँ से?
धर्मोपदेश, है? तो वो सारा क्रम गड़बड़ हो जाता है। धर्मोपदेश का नंबर तो अंत में है। यदि ज़रूरत पड़े, वो भी अनिवार्य और कंपलसरी नहीं है। ऐसे बहुत सारे मुनिराज हो गए जिन्होंने धर्मोपदेश नहीं दिया। बहुत सारे केवली भी हो गए जिन्होंने धर्मोपदेश नहीं दिया। मूक केवली थे और भी अंतकृत केवली आदि थे। सीधे मोक्ष चले गए, उपदेश की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। सारे अपने जितने भी तीर्थंकर होते हैं, मुनि अवस्था में एक भी तीर्थंकर उपदेश नहीं देता। उनके कोई प्रवचन नहीं होते ऐसे कि मुनि दीक्षा ली, फिर उसके बाद शुरू कर दिया प्रचार। कोई प्रचार नहीं, क्योंकि दीक्षा लेते ही मौन हो जाते हैं और कब तक मौन? जब तक केवल ज्ञान ना हो जाए, तब तक मौन है। फिर केवल ज्ञान होता है, फिर अपने आप ही दिव्य ध्वनि खिरती है भव्य जीवों के भाग्य से। उनको तो किसी को सुनाने का कोई भी भाव होता नहीं, भाव होगा भी नहीं, क्योंकि उनके भाव का अभाव हो गया। किसका भाव हो गया? भाव माने इच्छा, और इच्छा मोहिनी कर्म की है, चारित्र मोहिनी कर्म के कारण से होती है, उसका अभाव हो गया। इसलिए वहाँ उपदेश का बुद्धि पूर्वक इच्छा पूर्वक उपदेश का काम है ही नहीं। इसलिए अपना हमें भला करना है, कल्याण करना है तो क्रमिक स्वाध्याय करें, चिंतवन करें, और जो वस्तु स्वरूप समझ में आया है, बारंबार अभ्यास करें, प्रैक्टिस करें तो सम्यक दर्शन की प्राप्ति होगी ही होगी, इसमें कोई समस्या नहीं है। हाँ जी।
सर शास्त्रों में आता है कि मिथ्यात्व वैरी का अंश भी बुरा है।
हाँ।
तो यह अंश से क्या अर्थ लेना और क्या मिथ्या से अंशों में भी आता है क्या?
नहीं नहीं नहीं, वो तो सूक्ष्मता।
हाँ तो उसका अर्थ क्या है?
अभी अपन उसको लेंगे तो बिगड़ जाएगा काम। अपन अलग से चर्चा कर लेंगे। हम चाह रहे हैं, अभी मुझे कई लोगों ने कहा कि आप शंका समाधान कम करें <laughs> और ये विषय पे चलें, है ना। तो अपन जो जिनको एकदम ही अलग से ऐसी प्रश्न है, शंका है, उसकी अपन चर्चा कर भी लेंगे, मोक्ष प्रकाशक के अध्याय में है ये तो अपन वहाँ से भी कैसे भी कर लेंगे। लेकिन अभी सीधे अपन दूसरे गुणस्थान की चर्चा को प्रारंभ करने में डायरेक्ट समय देने का प्रयास कर रहे हैं। पहले गुणस्थान की चर्चा की, अब पहले गुणस्थान के बाद गुणस्थान नंबर दो, है ना। दूसरे गुणस्थान का नाम क्या बताया? सासादन सम्यक्त्व। तो सभी को चाहिए कि नहीं चाहिए सासादन सम्यक्त्व? है? क्योंकि पहला तो कोई नहीं चाहता, भले ही मजबूरी में रह रहे हैं, लेकिन सब चाहते हैं कि हमारा पहला गुणस्थान छूट जाए।
चाहिए
हम्म?
साधन उसी को होगा जो भव्य होगा उसका सम्यक दर्शन होगा तभी संसाधन होगा।
चलो, बहुत बढ़िया। एक अलग अपेक्षा से उत्तर मिला, है ना? चले, और कॉमन में जैसे पूछ रहा हूँ कि पहला गुण स्थान तो सब छोड़ना चाहते हैं, पहले के बाद दूसरा चाहिए कि नहीं चाहिए? बहुत से लोग बोल रहे हैं नहीं चाहिए। नियमानुपूर्वक देखा जाए तो पहले से दूसरा तो नहीं नहीं पहले से दूसरा यदि चाहें तो भी नहीं होगा। इस इस क्रम से बताता हूँ। पहले से दूसरा यदि हम चाहें तब भी होगा नहीं, हो नहीं सकता है। फिर भी अनेक जीवों को होता है और जब दूसरा गुणस्थान होता है तो कैसे होता है, उसकी विधि क्या है, क्रम क्या है, उस पर हम अब यहाँ विचार करने का प्रयास कर रहे हैं। सबसे पहले हम ये जाने कि दूसरे गुणस्थान में आने के लिए हमें वाया वाया जाना पड़ेगा, है ना? तो कैसे कहाँ जाएँ और कहाँ जाने के बाद किस तरह से दूसरे गुणस्थान में आते हैं, उस क्रम को हम जानते हैं। प्रथम गुणस्थान से सबसे पहले यह जीव सीधा सम्यक्त प्राप्त करके, सम्यक्त भी कौन सा? औपसमिक। कौन सा सम्यक्त? औपसमिक। चाहे अनादि मिथ्या दृष्टि हो या सादी मिथ्या दृष्टि हो, है ना? बहुत ध्यानपूर्वक सुने और अच्छे सुने मैं बार बार बोलूँगा, दो बार, तीन बार भी बोलूँगा, लेकिन आप लोग जो कहें एकदम उसको पक्का पकड़ें, इधर का उधर ना हो जाए, नहीं तो कई बार दिक्कत हो जाती है। कल भी बताया था, कुछ चूक जाता है और कुछ कहीं का कहीं भी हो जाता है, इसलिए बहुत सावधानी से सुनने का प्रयास करें। पहले गुणस्थान से जीव ने औपशमिक सम्यक दर्शन प्राप्त किया। किस किसने? सादी मिथ्या दृष्टि हो चाहे अनादि मिथ्या दृष्टि हो, दोनों में से किसी ने भी औपशमिक सम्यक्त प्राप्त किया। यहाँ पे ऊपर देखिए चार्ट बना हुआ है, मैं यहाँ से चार्ट से ही आपको बताने का प्रयास करूँगा, आप अच्छे से उसको देखें। यहाँ पे भी एक बार दिखा दें आप।
खड़े होके बताऊँ तो चलेगा? हाँ माइक है ही। देखिए, यहाँ पे आपके बोर्ड पर एक चार्ट बना हुआ है। ये पहला प्रथम गुणस्थान है, मिथ्यात्व गुणस्थान। यहाँ से कोई जीव मिथ्यात्व का अभाव करके और कहाँ पहुँचा? चौथे, पांचवें या सातवें। चौथे में जाता है सीधा, पांचवें में जाता है या सातवें में जाता है। तीनों में से कहीं पर भी गया। अपन मान लेते हैं कि पहले से चौथे में गया। कहाँ गया? पहले से चौथे में गया। और चौथे की प्रोसेस से करते हैं, थोड़ा इजी हो जाएगा। बाकी जा सकता है चौथे, पांचवें अथवा सातवें में भी। तो पहले से चौथे में गया और औपसमिक सम्यक्त्व प्राप्त किया। कौन सा सम्यक्त्व? औपसमिक सम्यक्त्व प्राप्त किया। औपसमिक सम्यक्त्व का काल है अंतर्मुहूर्त। कितना है? अंतर्मुहूर्त। अंतर्मुहूर्त काल तक वह जीव औपसमिक सम्यक दर्शन सहित चतुर्थ गुणस्थान में रहेगा। ये बात एकदम पक्की है। लेकिन मान लो ऐसा कुछ हुआ कि औपसमिक सम्यक्त्व का काल पूरा होने के पहले ही, मान लो उदाहरण के लिए अपन समझते हैं कि औपसमिक सम्यक्त्व का काल माना एक मिनट है, माना कितना है? एक मिनट, मान ही रहे हैं, है ना? नहीं तो आप कहो नहीं, उनने तो बताया था कि औपसमिक सम्यक्त्व का काल कितना होता है? एक मिनट। माना कितना? एक मिनट। और एक मिनट में कितने सेकंड? साठ सेकंड। अब मान लो कि साठ सेकंड माने एक मिनट तक यह जीव औपसमिक सम्यक्त्व में रहा। अब इस औपसमिक सम्यक्त्व का काल जो एक मिनट है, उस एक मिनट के पूरा होने के पहले, देखिए दूसरा चार्ट देखें आप, यह नीचे लिखा है मिथ्यात्व, और मिथ्यात्व के यहाँ से ये पूरा, यहाँ लास्ट में मानना आप औपसमिक, यहाँ मिथ्यात्व का भाव करके ये पूरा का पूरा कहाँ गया? ये औपसमिक सम्यक्त्व का काल, ये यहाँ औपसमिक सम्यक्त्व मान लें यहाँ पर है, है ना। अब इस जीव के यहाँ से एक मिनट का काल है पूरा का पूरा, और मान लो एक सेकंड हुआ, दो सेकंड हुए, तीन सेकंड हुए, यह औपशमिक सम्यक्त्व का काल चलता चला जा रहा है। कठिन तो नहीं लग रहा? औपशमिक सम्यक्त्व किसी जीव को हुआ, एक सेकंड हुआ, दो सेकंड हुए, तीन सेकंड हुए, चार सेकंड हुए, ऐसे ही पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस यहाँ से चलते गए, पचास सेकंड हो गए। अभी भी कौन सा सम्यक दर्शन है? औपशमिक सम्यक दर्शन। उस जीव को आनंद आ रहा होगा कि नहीं आ रहा होगा? कितना आ रहा होगा? अतीन्द्रिय आनंद, है ना? पंचेंद्रिय के विषयों के भोगों से विरक्त जो आत्मा का अनुभव कर रहा है, वह आत्मा का आनंद ले रहा है। पचास सेकंड हो गए, इक्यावन सेकंड हो गए, बावन सेकंड हो गए, तिरपन सेकंड हो गए, चौवन सेकंड हो गए। यहाँ तक अभी कौन सा सम्यक तो है? औपशमिक। मान लो चौवन सेकंड हुए, चौवन मतलब फिफ्टी फोर। अब चौवन सेकंड होते ही उस जीव के यहाँ पर उदय आ गया किसी का। किसका उदय? अनंतानुबंधी कषाय का उदय आ गया। कितने सेकंड हुए थे? चौवन सेकंड में। अनंतानुबंधी में से किसी एक का उदय, क्रोध का, मान का, माया का या लोभ का, इन चारों में से किसी एक का उदय आया तो वह जीव वहाँ से औपशमिक सम्यक्त्व से गिरा, औपशमिक सम्यक्त्व से गिर जाता है। किस कारण से गिर गया? चार कषाय में से किसी एक का उदय आ गया तो औपशमिक सम्यक्त्व से गिर गया। अब औपशमिक सम्यक्त्व से गिरा, नीचे गमन कर रहा है और कहाँ पर आना है उसको अब? मिथ्यात्व में। अभी कितने सेकंड बचे थे उसके? छह सेकंड। तो छह सेकंड तक वो कहाँ रहेगा? मान लो कोई जीव ऊपर पहाड़ी पर है और ऊपर से गिरा, कहाँ आएगा गिर के? नीचे ज़मीन पर आएगा। हाँ, नीचे ज़मीन पर आएगा तो उसके बीच में रास्ते में भी तो रहेगा कि नहीं रहेगा? कुछ देर के लिए रास्ते में रहेगा। पहाड़ी से गिरा और ज़मीन पर आना है, बीच में जो रास्ते में रहेगा, जितना टाइम रास्ते में रहेगा वो यहाँ पर बता रहे हैं वो सासादन सम्यक्त्व का काल है। फिर से एक बार, औपशमिक सम्यक्त का जो काल था, एक मिनट अपन ने माना है है ना, चौवन सेकंड हुए और उतने में अनंत अनुबंधी का उदय आया तो सम्यक्त से गिरा। गिरकर मान लो सम्यक्त तो है पर्वत, सम्यक्त तो क्या है? पर्वत, और नीचे की ज़मीन है मिथ्यात्व गुणस्थान। अब सम्यक्त रूपी पर्वत से ऊपर से गिरा और अभी मिथ्यात्व में आया नहीं है, रास्ते में वो चल रहा है, रास्ते में ऊपर से गिरा है तो नीचे पहुँचने में उसको कितना टाइम लगेगा? बोलिए, बहुत सरल प्रश्न पूछा है। औपशमिक सम्यक्त्व का काल था एक मिनट उदाहरण के लिए, चौवन सेकंड हुए और अभी कितने सेकंड बचे हैं? तो अब उसको ज़मीन तक आने में, मिथ्यात्व तक आने में कितना टाइम लगेगा? छह सेकंड लगेगा। बिल्कुल यही गणित लगाना है साहब। वहाँ यदि छह सेकंड बचे थे तो यहाँ तक आने में कितने सेकंड लगेंगे? छह सेकंड। यदि वहाँ पर पाँच सेकंड बचते, माने चौवन के बाद पचपन सेकंड तक कहाँ पहुँच गया और आगे, और पचपनवे सेकंड में यदि अनंत अनुबंधी का उदय आता तो जीव वहाँ से गिरता तो रास्ते में कितना टाइम लगता? पाँच सेकंड। यदि 56 छप्पन सेकंड तक औपशमिक सम्यक्त में रहता और छप्पन सेकंड में अनंत अनुबंधी का उदय आता तो कितने सेकंड बचे? चार सेकंड। चार सेकंड तक कहाँ रहता? सासादन सम्यक्त, माने जो बीच का जो रास्ता है ना, दूरी, पहाड़ी और ज़मीन के बीच की जो दूरी है उसे सासादन सम्यक्त कहते हैं। पहाड़ी माने औपशमिक सम्यक्त, ज़मीन माने मिथ्यात्व। औपशमिक सम्यक्त और मिथ्यात्व के बीच की जो दूरी है वह सासादन सम्यक्त कहलाती है। क्लियर? एक बार फिर से बताएँ क्या? ये कह रहे नहीं बताओ, नहीं बताएँ। पीछे वाले वीडियो चालू है वहाँ से, हाँ बताएँ क्या क्लियर है? अच्छा लेट आए आप तो फिर से बताएँ। अच्छा चलो बहुत बढ़िया, आप लेट आते जाओ और हम बताते जाएँ, कोई बात नहीं, अगला हो आएगा हम लेट आए फिर से बताओ, है ना, चलो कोई बात नहीं। बहुत सरल है। कितनी बात? मिथ्यात्व का अभाव करके कोई जीव कहाँ पहुँचा? औपशमिक सम्यक्त में। औपशमिक सम्यक्त में पहुँचा, उसका काल कितना?
अंतर्मुहूर्त। कितना है? अंतर्मुहूर्त। अब ऑफ, अब दूसरे चार्ट को देखें। मिथ्यात्व से औपशमिक सम्यक्त्व गया है, अंतर्मुहूर्त तक वह जीव वहाँ रहता है, लेकिन पुरुषार्थ की कमजोरी और निमित्त की तरफ से कहें तो अनंतानुबंधी में से किसी एक का उदय बीच में आ जाए, औपशमिक सम्यक्त्व के पूरे अंतर्मुहूर्त काल में से बीच में ही किसका उदय आ जाए? अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ में से किसी एक का उदय आ जाए तो वह जीव नियम से औपशमिक सम्यक्त्व से गिरेगा, नियम से गिरेगा। और गिरकर कहाँ पर पहुंचेगा? पहले मिथ्यात्व गुण स्थान में आएगा ही आएगा, लेकिन ऊपर से गिरा है और नीचे पहुँचा नहीं है। दोनों के बीच में जब तक वो बचा हुआ है, जब तक वो चल रहा है, उतना टाइम पीरियड सासादन सम्यक्त्व का है। हाँ बोलिए, एक, एक सेकंड। हाँ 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 हाँ, दोनों मिला के, हाँ बिल्कुल एक मिनट हुआ, बिल्कुल दोनों काल मिला के एक मिनट है। अच्छा प्रश्न है आपका, फिर से मैं बताता हूँ इसका उत्तर। प्रश्न था पचपन सेकंड तक तो मान लो कहाँ रहा? औपशमिक सम्यक्त में। अभी औपशमिक सम्यक्त के कितने सेकंड बचे थे? पांच, है ना, पांच सेकंड। अब वो पांच सेकंड में वहाँ से गिर गया, तो रास्ते में कितनी देर तक रहेगा? पांच सेकंड। तो पांच सेकंड वो और पचपन सेकंड वो, दोनों मिला के कितने हो गए? साठ। वो साठ पूरा औपशमिक सम्यक्त का ही काल है। ठीक है, क्या चीज? हाँ, गिरने वाला भी काल उसी में ऐड होगा, क्योंकि वो पाँच बचे थे ना ऊपर, तो पाँच जो बचे थे वो सासादन सम्यक्त को मिल जाते हैं। इसलिए देखिए नाम ही उसका है सासादन सम्यक्त। अब इसका मैं अर्थ बताता हूँ। सा प्लस आसादन, सा माने सहित, आसादन माने विराधना, विराधना सहित। किसकी विराधना? किसकी विराधना? सम्यक्त की विराधना। सम्यक्त की विराधना इस जीव ने की। किसके उदय में सम्यक्त की विराधना हुई? अनंत अनुबंधी के उदय में।
अनंतानुबंधी के उदय में सम्यक्त की विराधना हुई, इसलिए सासदन माने विराधना सहित। लेकिन इसमें सम्यक्त भी जुड़ा है। क्या जुड़ा है? सम्यक्त। रख दो बेटा। इस सम्यक्त क्यों जुड़ा है? क्योंकि दूसरे गुण स्थान का जो काल है, वह औपसमिक सम्यक्त का ही काल है। किसका काल है वो? पाँच सेकंड। औपसमिक सम्यक्त का ही काल है। इस कारण से यहाँ पर सम्यक्त भी लगा हुआ है। है ना? इसलिए वो हो गया विराधना सहित। सम्यक्त की विराधना भी हुई। विराधना हम किससे मानेंगे? अनंत अनुबंधी के उदय से विराधना हुई। लेकिन अभी टाइम किसका है वो? बचा हुआ टाइम किसका है? किसका है? औपसमिक सम्यक्त का। इसलिए औपसमिक सम्यक्त का ही वो टाइम होने से इसके साथ में सम्यक्त भी जुड़ा है। और जो पाँच सेकंड जो ही बचा, वो पाँच सेकंड किसको मिल गए? किसको मिल गए? सासाधन सम्यक्त को। ओके? हाँ। अब देखें कि यहाँ पर जो अनंत अनुबंधी का जो उदय आया था, अपन ने उदाहरण के लिए मान लिया कि वो पचपन चौवन सेकंड गया। फिर यदि छह सेकंड पहले उदय आया तो सात साधन सम्यक्त का काल कितना? छह सेकंड। ये तो उदाहरण के लिए हमने माना था। अब एक्चुअल गणना गणना क्या है वो सुन लो आप, कि ये पाँच सेकंड और छह सेकंड ऐसे नहीं बचते हैं। कितने बचते हैं? कम से कम एक समय, कम से कम माने औपसमिक सम्यक्त का काल पूरा हो रहा है, होने वाला है कंप्लीट, और लास्ट का एक समय बचा। कितना समय बचा? एक समय। किसमें एक समय बचा? औपसमिक सम्यक्त का काल पूरा होने में एक समय बचा। उस एक समय में अनंतानुबंधी में से किसी एक का उदय आ जाए, क्रोध मान माया लोभ में से किसी एक का उदय आ जाए, तो वह जीव वहाँ से गिरेगा और सासाधन सम्यक्त में आएगा। कितनी देर के लिए आएगा? एक समय के लिए। बहुत बढ़िया। क्या नाम तुम्हारा? गौतम गणधर है? वाह रे वाह, क्या नाम रखा है। कहाँ से आए हो? हाँ, खड़ेरी से। कहाँ से? रहली। अच्छा अच्छा, खड़ेरी के पास में है। चलो कोई नाम है गौतम गणधर, और कितना छोटा सा सब समझ रहा है।
माने मैं तो बता रहा था एक समय, उसने गणना बताई नहीं, जितना समय वहाँ से बचा उतना समय, बिल्कुल एक्चुअल यही आंसर है। एक समय बचा था तो सासाधन सम्यक्त का काल कितना? एक समय। और अधिकतम काल माने एक समय भी हो सकता है, दो समय, तीन समय, यहाँ से बढ़ाते जाओ, अधिकतम काल छह आवली। कितने आवली? छह आवली काल शेष बचे, है ना। अब एक सेकंड में बता दूँ, मुझे पता है आपको प्रश्न कुछ कुछ हो रहे होंगे, है ना। ये आवली शब्द यहाँ लिखा है, आवली, दीपावली, है ना, पढ़ा है ना, वो दीप को हटा देना, आवली लिख लेना आप, है ना, वो हो गया आवली। अब वो आवली क्या है वो बताता हूँ। वो वहाँ आवली का अर्थ पंक्ति होता है, दीपावली माने दीपों की पंक्ति, लेकिन यहाँ आवली का अर्थ पंक्ति नहीं लेना है, क्या लेना है मैं बताता हूँ। कम से कम एक समय और अधिकतम छह आवली काल शेष बचे, इतने में अनंतानुबंधी का उदय आया। यदि छह आवली शेष था, किसका काल? औपशमिक सम्यक्त का काल छह आवली शेष था और वहाँ अनंतानुबंधी का उदय आया, कौन से गुण स्थान में पहुँचा? दूसरे सासाधन में। तो सासाधन सम्यक्त में अब कितनी देर रहेगा? छह आवली काल बचेगा। तो छह आवली काल तक वह जीव दूसरे गुण स्थान में रहेगा और उसके बाद नियम से हंड्रेड परसेंट नीचे पहले गुण स्थान में आएगा ही आएगा। हो गया? हाँ जी। हाँ, कल पूरा कर लेते मतलब? हाँ हाँ हाँ, अच्छा, इनका प्रश्न अच्छा है। इनका प्रश्न ये है कि हमने तो औपशमिक सम्यक्त का काल पूरा होने के पहले ही उसको खींच लिया, माने वो जीव आ गया। यदि औपशमिक सम्यक्त का पूरा काल कंप्लीट हो जाता, टाइम नहीं बचता, तो क्या होता? वो बोल रहे भाई साहब, तो क्या होता? तो फिर और ही कुछ चमत्कार होता, फिर वो दूसरे गुण स्थान में नियम से नहीं आता, वो और कहीं जाता। सबके अपने अपने रास्ते हैं, अपन भी सोचते हैं यहाँ नहीं तो वहाँ चलो, वहाँ नहीं तो। यदि अनंत अनुबंधी का उदय बीच में ही आ गया तो दूसरे में, यदि पूरा कंप्लीट हो जाता तो फिर और कुछ के उदय आते। अब किसके उदय आते वो अपन अभी देखेंगे। हाँ बोलो बेटा।
अगर जैसे एक मिनट टाइम अंतर मिल रहा था अपना एक मिनट।
और तीस सेकंड में अनंत बंधु अनंतानुबंधी कषाय का उदय आ जाए तो तीस सेकंड में सासाधन सम्यक में
हाँ। बहुत बढ़िया आपका प्रश्न है। इनका प्रश्न ये है कि अभी हमने जैसे उदाहरण के लिए एक मिनट लिया था तो उसमें आगे आगे बढ़े, मान लो तीस सेकंड हुए और तीस सेकंड में अनंत अनुबंधी का उदय आ जाए तो दूसरे गुणस्थान का काल कितना? तीस सेकंड। ये तो उदाहरण के लिए समझा था, वैसे इतना काल उसको मिलता नहीं है। इतना काल यदि नियमानुसार देखें तो तीस सेकंड ही होता, लेकिन इतना काल दूसरे गुणस्थान को मिलता नहीं है, क्योंकि औपशमिक सम्यक्त से गिरता है तो बहुत तेज़ी से पहले गुणस्थान की ओर आता है और उसमें बहुत कम समय है है ना? तो उतने कम समय मिलते हैं। यहाँ की चर्चा हो गई हो तो अब आप अपन आगे बढ़ाते हैं।
तो अगर काल पूरा हो जाए
हाँ जी, एक एक सेकंड, अब माइक दे दो जरा उधर। हाँ वहाँ दीजिए। हम्म।
औपशमिक सम्यक्त के जैसे अभी एग्जाम्पल चल रहा था कि एक मिनट में छप्पन छप्पन सेकंड पूरे हो गए चार सेकंड बचे तो वो जो समय है वो दूसरे गुण स्थान का है है ना?
हाँ। हम्म। इसको तेज कर दो, तेज कर दो, आवाज आवाज।
साधन सम्यक।
हाँ।
वो जो चार सेकंड बचे वो वो पीरियड साधारण सम्यक्त का है ठीक है ना?
हाँ। हम्म।
और चार समय चार समय खत्म होने के उपरांत तो फिर वो मिथ्यात्व में आ जाएगा ना?
बिल्कुल।
आ जाएगा। जैसे यहाँ पर एग्ज़ाम वो बताया था कि एक समय से लेके छः अवली तक का समय है तो वो वहाँ से वो जो साधन सम्यक के बाद का ही समय है वो।
हाँ। बिल्कुल। हाँ बिल्कुल है, है ना?
ठीक है thank you okay.
ऊपर माने जो भी समय एक्स्ट्रा थे जो दूसरे गुणस्थान को मिल गए थे, अब वो पूरा टाइम हो जाएगा तो पहले में आ जाएगा। हाँ, आपका प्रश्न है कि कम से कम एक समय था, अधिकतम छह आवली था, तो छह आवली से और भी ज्यादा काल बचे, काल हो और उसमें अनंत अनुबंधी में से किसी का उदय आ जाए तो आता ही नहीं है। माने छह आवली से अधिक काल हो, सात आवली हो, आठ आवली हो, तब वह जीव उसके अनंतानुबंधी का उदय नहीं आता। माने लिमिट है कि छह आवली अधिकतम और कम से कम एक समय, इन दोनों के बीच में जितना भी टाइम हो उसमें से किसी का उदय आ सकता है अनंत अनुबंधी। हाँ जी,
औपशमिक सम्यक्तों का जितना काल है उसमें से जो काल बचता है उसको ही दूसरा गुण
बिल्कुल मिलता है, उसी में से मिलता है। हाँ बोलिए।
मिश्र गुणस्थान जो है तीसरा उसने फॉल कर दिया मतलब।
अगर चौथी मंजिल से कोई गिरता है कूदता है तो पहले तीसरा भी तो आएगा ना फिर दूसरा आएगा तो समय तो तीसरे में भी लगना
वाह, बहुत अच्छा प्रश्न है, है ना? ऐसे प्रश्न होना भी चाहिए। चौथी मंजिल थी चौथे गुणस्थान की। <laughs> कौन सी मंजिल थी? चौथी मंजिल से गिरा तो तीसरी मंजिल पे अटकना चाहिए ना, उसको छोड़ ही दिया, दूसरी मंजिल पे लाए आप और फिर पहली मंजिल पे लाए। प्रश्न ही समझे, प्रश्न फिर से बताता हूं। आपका प्रश्न है, पहले गुणस्थान का नाम मिथ्यात्व, दूसरे का नाम सासाधन सम्यक, तीसरे का नाम मिश्र, चौथे का नाम अविरत सम्यक्त। तो कितनी मंजिल हो गई? चार। चौथी मंजिल से कोई गिरा तो तीसरे की बात ही नहीं की आपने। <laughs> है? है? दूसरी मंजिल की चर्चा कर दी आपने दूसरे गुणस्थान की, और उसके बाद कहां पर गिराया? पहले में। तीसरे को गौण ही कर दिया। बहुत अच्छा प्रश्न है, सही बात है, कैसे कर दिया? अभी जो एक इसने पूछा था ना प्रश्न कि मान लो औपशमिक सम्यक्त का काल पूरा कंप्लीट हो जाए, उसके बाद क्या होगा, उसके लिए वो तीसरी मंजिल की चर्चा होगी, वो अपन बाद में करेंगे, है ना। यहां पर तीसरी मंजिल पे नहीं पहुंचेगा। उस यदि औपशमिक सम्यक्त का काल पूरा कंप्लीट हो उसके बाद की चर्चा हो सकती है और वो करेंगे अपन, है ना। अब अपन इसमें देखें, किसी को प्रश्न उठ रहे थे कि आवली क्या है, है ना, आवाज आई थी, सही है ना, ये आवली क्या है, क्या होता है आवली है? हाँ भाई सब बता रहे हैं ऐसी उंगली करके। यहां से भी किसी ने उंगली की थी, करो और कर लो एक दो जन। <laughs> नहीं, जब भी आवली की चर्चा होती है तो उसको समझाने के लिए दो तरह से बात करते हैं नीलेश जी भाई साहब। कौन कौन सी दो? उंगलियां घुमाने लगते लोग, कहां से? यहां से उंगली जितनी फास्ट यहां तक आए उतने में जितना टाइम लगे उसको कहते हैं एक आवली। सुनते जाना पूरा अच्छे से, लिख मत लेना अभी। आवली को समझाने के लिए उंगली करके बताते हैं। कई लोग ऐसा उंगली करके बताते हैं और कई लोग आंख की पलक झपका के बताते हैं कि ऊपर से नीचे तक जो पलक झपकी उतने में जितना टाइम लगा उसे एक आवली कहते हैं। मनीष जी सही है? है?
हाँ केवल ज्ञान गम्य है, अभी मैं बताता हूँ, केवल ज्ञान गम्य तो है ही। लेकिन ये जो दो उदाहरण दिए ना, ये बहुत स्थूल एक कहने के लिए कह देते हैं, वास्तव में इतने में कोई आवली नहीं होती है, और ना आँख की पलक झपकाने में भी कोई आवली होती है, क्योंकि आवली का जो समय है, इससे भी बहुत कम है। इसमें तो फिर भी अपना एक नहीं तो आधा सेकंड तो लग ही जाता है। और आवली का समय कितना? आवली कितनी सी? हम्म, कितने? आधा सेकंड। नहीं, आधा आधा सेकंड मत करना भी। पहले अपन थोड़ी सी एक दूसरी गणना समझने का प्रयास करते हैं। एक लौकिक गणित, फिर धार्मिक गणित। एक सेकंड तो सबने सुना है है ना? एक सेकंड में जो वैज्ञानिकों ने निकाले या कैलिफ़ोर्निया वगैरह ने निकाले हैं, एक सेकंड में सौ करोड़ तो नैनो सेकंड होते हैं। कितने? सुने हैं ना? सौ करोड़ को क्या कहते हैं? एक अरब, है ना? एक सेकंड में सौ करोड़ नैनो सेकंड होते हैं और एक एक नैनो सेकंड में एक एक हज़ार पीको सेकंड होते हैं। कौन से सेकंड? पीको पीको तो समझते ना? वो फल पीको करते हैं, वही टाइप पीको। नैनो कार हो गई और फल पीको हो गई। <laughs> क्या? फिर से बोलता हूँ एक बार। एक सेकंड में सौ करोड़ नैनो सेकंड और एक नैनो सेकंड में एक हज़ार वन थाउज़ेंड पीको सेकंड होते हैं। विपुल जी भाई साहब, एक हज़ार पीको है ना, पीको सेकंड होते हैं। ये तो अपना वैज्ञानिक ही इतना खोज रहे हैं, जो कैलिफ़ोर्निया में एक ऐसा कैमरे का निर्माण किया है कि वो एक सेकंड के अरब में भाग में फ़ोटो ले लेता है। इतना तो साइंस भी कर रहा है, लेकिन अपना जो साइंस है वो अभी और गजब का है। अब धवला ग्रंथ का एक उदाहरण देता हूँ। अपने पंडित किशन चंद जी अलवर वालों को सब जानते होंगे। उन्होंने अपने जीव समाज का ज्ञान आवश्यक है किताब में भी उन्होंने उसका उदाहरण दिया है। एक सेकंड में अपने धवला ग्रंथ के अनुसार संख्यात हज़ार कोड़ा कोड़ी आवलियाँ होती हैं। क्या कहा? संख्यात कोड़ा कोड़ी नहीं, एक सेकंड में, एक सेकंड में संख्यात हज़ार कोड़ा कोड़ी आवलियाँ। अब बोलो आवली कितनी सी होती है?
आवली के जो समय हैं कितने कम होंगे? माने एक सेकंड, अपन जो उंगली घुमा रहे थे इसमें तो आधा सेकंड हो गया और अपन वो आवली की गणना कर रहे हैं, जबकि एक सेकंड में संख्यात हजार, कितनी संख्यात हजार बस नहीं, संख्यात हजार कोड़ा कोड़ी। एक कोड़ा कोड़ी क्या होता है? मारो कोड़े, क्या है? <laughs> अच्छा, करोड़ में, करोड़ में के करोड़ में? क्यों क्यों भैया गौतम गणधर बताओ, करोड़ में के करोड़ में है? हाँ, करोड़ में, एक करोड़ में एक करोड़ का गुणा करते हैं तो एक कोड़ा कोड़ी आता है, माने एक अंक और चौदह शून्य लिखना। कितने शून्य? एक करोड़ में एक करोड़ का गुणा करेंगे तो आप ये मत समझना कि एक एकम एक, माने एक करोड़ में एक करोड़ का गुणा किया तो एक करोड़, ऐसा नहीं होगा। एक करोड़ में एक करोड़ का गुणा करेंगे तो एक अंक तो रहेगा, लेकिन शून्य एक करोड़ में होते हैं सात और एक कोड़ा कोड़ी में हो जाएँगे चौदह शून्य। तो एक अंक और चौदह शून्य इतना होता है एक कोड़ा कोड़ी। इसको फिर गिनो, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, कहां तक गिनना है? चौदह शून्य और एक अंक तक, यहां तक गिनना है। और कितने संख्यात हजार, उसमें एक कोड़ा कोड़ी का और गुणा करो। टेंशन तो नहीं होगी किसी को? हमें ही दे दिया कि एक करोड़ इतना गुणा करो, काय को करो, नहीं करेंगे तो मत करो, सुन लो। है संख्यात हजार कोड़ा कोड़ी आवलियां कितनी देर में? एक सेकंड में। माने अपन सोचें कि वो आवली कितनी सी होगी, एक आवली, और उस एक आवली में भी असंख्य समय होते हैं। कितने समय? असंख्य समय, है ना। अभी मैं उसका डिटेल नहीं बता रहा हूं कितने असंख्यात है, नहीं तो आप लोगों को और दिक्कत हो जाएगी। गुणस्थान में है, देख लेना। फिर भी
बता रहे थे ना, बोलने में असंख्य समय जाता है।
बराबर ये हो गया क्लियर। इतनी सी आवली है और उसमें भी असंख्य समय, और अपन को कितनी आवली लेना है? छह आवली। तो एक सेकंड का कितना भाग हो गया वो?
बहुत छोटा अरब्बा खरब्बा भाग, एक सेकंड का अरब खरब भी कुछ नहीं है, उसके और जितना करना हो और छोटा सा भाग, वो एक आवली और छह आवली अपन कर लो, इतना सा, माने पता ही नहीं चलेगा कि कब वो छह आवली हो गई, है ना। और एक आवली में असंख्या समय। आओ अपन देख रहे थे कि औपशमिक सम्यक्त के अंतर मुहूर्त काल में से कितने काल में से, अच्छा, अंतर्मुहूर्त काल में से कम से कम एक समय और अधिक से अधिक छह आवली काल शेष रहे, उतने में किसका अनंतानुबंधी में से किसी एक का उदय आ जाए तो वह जीव औपशमिक सम्यक्त्व से गिरता है और सासाधन सम्यक्त्व में आ जाता है। हो गई पक्की बात? हाँ जी बोलिए। हाँ, चौथा, पांचवा और सातवां। हाँ, छठा, हाँ बराबर। आगमन में तो चौथा, पांचवा और छठा आएगा, बराबर है। वो सातवां तो अपन ने पहुँचाने के लिए वहाँ बताया, लेकिन जब रिटर्न होगा हाँ तो छठा भी आएगा। बहुत अच्छा प्रश्न है आपका, है ना, कि छठवें गुण स्थान से भी डायरेक्ट कहाँ पर आएँगे, ग्यारहवा नहीं आएगा, वो तो बात की प्रक्रिया है, अभी इतना समझें। अब यहाँ पर एक चीज और इसी प्रकरण के अंतर्गत और समझ लें, इतना तो हो गया पक्का। अब औपशमिक सम्यक्त्व के भी दो भेद होते हैं। कितने भेद? प्रश्न है, सरल है कि कठिन है? सरल है, पक्का? पूछो तो फिर। चौथे गुण स्थान से पहले में कब आता है और दूसरे में कब आता है? अच्छा प्रश्न है। चलो बालिकाएँ हैं, पढ़ रही हैं विद्यालयों में, इसलिए बता देते हैं उनका। चौथे में यदि मिथ्यात्व का उदय आ जाए तो पहले में आ जाएगा, किसका उदय? और यदि अनंत अनुबंधी का उदय आ गया तो दूसरे में। इतना ही समझो अभी, और डिटेल बाद में बताऊँगा, ठीक है।
सम्यक्त्व के कितने भेद हैं? तीन भेद। कितने भेद? औपशमिक, क्षायोपशमिक और क्षायिक। तीन है। अभी क्षायोपशमिक और क्षायिक को अभी साइड में रख दो, अभी उनकी चर्चा नहीं करना है। किसकी चर्चा करना है? औपशमिक की। औपशमिक सम्यक दर्शन के दो भेद। कितने भेद? आलोक जी भाई साहब, कितने भेद? दो भेद। कौन कौन से दो भेद? लिखे ही है तो कोई दिक्कत नहीं है। कौन कौन से? नाम भी कितने सरल है ना? दो भेद। पहला प्रथमोपशम, दूसरा द्वितीयोपशम। ऐसे ही सबके भेद होते तो कितना बढ़िया होता है ना। मान लो क्षायोपशमिक की हमने कहा पाँच भेद, कितने भेद? कौन बताएगा? पहला प्रथम क्षायोपशमिक, दूसरा द्वितीय क्षायोपशमिक, तीसरा तृतीय क्षायोपशमिक। लगा दो। ऐसे इसके ही भेद हैं, उसके नहीं है ऐसे, है ना, क्षायोपशमिक के। औपशमिक के दो भेद, पहला प्रथमोपशम और दूसरा द्वितीयोपशम। तो प्रथमोपशम किसे कहते हैं और द्वितीयोपशम किसे कहते हैं? परिभाषा ही बना दो। पहली बार हो सो प्रथमोपशम और दूसरी बार हो सो, जब भेद ऐसे करते हो तो परिभाषा भी ऐसी बना दो। ऐसा सब जगह नहीं चलेगा। पहली बार हो उसका नाम प्रथमोपशम और दूसरी बार हो उसका नाम द्वितीयोपशम, ऐसा नहीं है। तो कैसा है? मिथ्यात्व का अभाव करके, देखो चार्ट बना है, मिथ्यात्व का अभाव करके जो औपशमिक सम्यक्त हो, किसका? मिथ्यात्व का अभाव करके जो औपशमिक सम्यक्त हो उसका नाम है प्रथमोपशम। और दूसरा द्वितीयोपशम क्षायोपशमिक सम्यक्त पूर्वक, या अपन उसी भाषा में कहें क्षायोपशमिक सम्यक्त्व का अभाव करके, किसका? क्षायोपशमिक सम्यक्त्व का अभाव करके जो औपशमिक हो उसका नाम द्वितीयोपशम। एक बार फिर से बोलता हूं, जो गजब है, एक मिथ्यात्व का अभाव करके हो रहा है और एक सम्यक्त्व का अभाव करके हो रहा है। माने एक मिथ्यात्व पूर्वक और एक सम्यक्त्व पूर्वक। मिथ्यात्व का अभाव करके प्रथमोपशम नाम दिया और सम्यक्त्व का अभाव करके औपशमिक हो वो द्वितीयोपशम है। तो ठीक है, कई लोगों को लग रहा होगा ऐसे कैसे हो सकता है, सम्यक्त्व का अभाव करके सम्यक्त्व, ऐसा होता है। क्षायोपशमिक सम्यक्त्व का अभाव करके अभी बताता हूँ कैसे होता है। सावसमिक सम्यक्त का भाव करके कौन सा सम्यक्त हुआ? औपसमिक। उसका नाम क्या होगा? द्वितीयोपसम होगा। तो इस प्रकार से प्रथमोपसम और द्वितीयोपसम ये दो प्रकार के उपसम सम्यक्त होते हैं। ये क्यों बताए? उसका कारण है क्योंकि यहाँ पर जो अपन ने चर्चा की ना कि पहले गुण स्थान से कोई जीव औपसमिक सम्यक्त में पहुँचा, कहाँ पहुँचा? औपसमिक सम्यक्त में। तो वहाँ औपसमिक सम्यक्त का मतलब प्रथमोपसम सम्यक्त समझना। क्या समझना? क्यों समझना? क्योंकि मिथ्यात्व का अभाव करके औपसमिक सम्यक्त हुआ है, इसलिए प्रथमोपसम सम्यक्त समझना चाहिए। अब यदि हम दूसरे गुणस्थान की परिभाषा बनाएँ तो आपको पूरी क्लियर हो गई। बोलूं? मैं बोलता हूँ, फिर आपको किताब में दिखाऊँगा। प्रथमोपसम सम्यक्त के अंतर्मुहूर्त काल में से दूसरे गुणस्थान की परिभाषा यह पूरी हो गई। छह सात लाइन की थी, इसमें से आपको समझाते तो कठिन हो जाती। अब आप खुद बना लोगे परिभाषा। प्रथमोपसम सम्यक्त के ऊपर अंतर्मुहूर्त काल में से कम से कम एक समय और अधिक से अधिक छह आवली काल शेष रहे, उतने में अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ में से किसी एक का उदय आ जाए तो जीव सासाधन गुणस्थान में आ जाता है। अब देखो परिभाषा यहाँ, दूसरे गुणस्थान की परिभाषा, पृष्ठ क्रमांक 89। इसमें थोड़ी सी बस आधी एक लाइन बढ़ा दी है, वो भी आपको पता है। मैं इसमें से पुस्तक में से गुणस्थानी किताब में से पढ़ के बताता हूँ। गोमटसार जीवकांड गाथा नंबर 19। प्रथमोपसम सम्यक्त्व के अंतर्मुहूर्त काल में से जघन्य एक समय या उत्कृष्ट छह आवली प्रमाण काल शेष रहे, उतने काल में अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ में से किसी एक कषाय के उदय में आने से सम्यक्त की विराधना होने पर क्या हुई? सम्यक्त की विराधना हुई।
श्रद्धा की जो अव्यक्त अतत्व श्रद्धानुरूप परिणति होती है, श्रद्धा की कैसी? अव्यक्त अतत्व श्रद्धानुरूप परिणति, माने अभी श्रद्धा में अतत्व श्रद्धान हो गया, किस कारण से हो गया? अनंत अनुबंधी के उदय से हो गया। लेकिन अभी वो अव्यक्त है, अभी व्यक्त नहीं हुआ। व्यक्त कहाँ होगा? जब पहले में आ जाएगा। तो अभी अव्यक्त अतत्व श्रद्धानुरूप परिणति होती है, उसको शासन या सासादन गुणस्थान कहते हैं। कुछ कठिन लगा? सरल है। अब देखिए, ये जो हमने अभी परिभाषा समझी, इस परिभाषा में एक शब्द और आया है, उसको ही मैं जरा भी संक्षेप में बताने का प्रयास करता हूं। प्रथमोपसम सम्यक्त्व के अंतर्मुहूर्त काल में से कितने काल? ये अंतर्मुहूर्त क्या है, बस उसको बस बता के फिर अपन आज पूरा कर लेंगे। ये अंतर्मुहूर्त क्या है बताओ, ये तो आप सब जानते हैं, ये तो आपसे ही पूछेंगे। हैं? कल हमने बोल दिया था तो एक घंटे तो आपको मिली गई है, है ना, इसलिए ज़्यादा समस्या नहीं है। कल आप अंतर्मुहूर्त बता रहे थे तो आज भी बता रहे हैं, कोई बात नहीं। प्रश्न है किसने भी भेजा, तो वो पहले ही से याद आ गया मुझे। क्या होता है अंतर्मुहूर्त? कोई नहीं बता रहा, माइक तो है ही उधर किधर, आप मत बताओ। अच्छा मत बताओ, हाँ बोलो बेटा। हम्म, एक समय कम 48 मिनट। हाँ,
अड़तालीस मिनट को मुहूर्त कहते हैं, फिर मुहूर्त में से एक समय कम को भिन्न मुहूर्त कहते हैं, और भिन्न मुहूर्त में से एक समय कम को अंतर्मुहूर्त।
अरे वाह, बहुत बढ़िया। और किसी को बताना है? देखिए मैं ही बता देता हूँ, समय कम है, भक्ति का समय हो गया, दो पाँच मिनट में पूरा कर देता हूँ। सर्वत्र प्रसिद्ध है, क्या प्रसिद्ध है? अंतर्मुहूर्त माने 48 मिनट। जब भी कहते हैं कि बस अंतर्मुहूर्त ध्यान करो, केवल ज्ञान और मोक्ष, तो अंतर्मुहूर्त माने 48 मिनट ध्यान लगाओ आत्मा में, केवल ज्ञान और मोक्ष। अंतर्मुहूर्त का अर्थ 48 मिनट होता ही नहीं है, पहली बात। क्यों? क्योंकि 48 मिनट का एक मुहूर्त होता है। क्या होता है? 48 मिनट का मुहूर्त होता है, अपन ने अंतर्मुहूर्त बना दिया।
फिर अंतर्मुहूर्त कितना? 48 मिनट में एक समय कम करो, एक समय, उसका नाम है भिन्न मुहूर्त। क्या नाम उसका? भिन्न मुहूर्त। और उस भिन्न मुहूर्त में से एक समय और कम कर दो, एक समय और कम किया, उसका नाम होगा उत्कृष्ट अंतर्मुहूर्त। कितना? उत्कृष्ट अंतर्मुहूर्त। जब उत्कृष्ट है तो फिर जघन्य भी होगा, और जब जघन्य है और उत्कृष्ट है तो फिर मध्यम भी होगा। प्रश्न अपने आप बन जाते हैं तो वो भी बना लेते हैं अपन। उत्कृष्ट अंतर्मुहूर्त कितना हो गया? दो समय कम 48 मिनट, उसका नाम है उत्कृष्ट अंतर्मुहूर्त। तो फिर जघन्य कितना? एक आवली, फिर से आ गई आवली। कितनी आवली? एक आवली प्लस एक समय, एक आवली प्लस एक समय, इसका नाम है जघन्य अंतर्मुहूर्त। अब बोलो कि जघन्य अंतर्मुहूर्त भी होता है और जघन्य अंतर्मुहूर्त एक सेकंड में कितने जघन्य अंतर्मुहूर्त होंगे? फिर से बोलता हूं, एक आवली प्लस एक समय का भी अंतर्मुहूर्त होता है, जिसे कहा जघन्य अंतर्मुहूर्त। और पहले मध्यम और बता देता हूं, फिर वो प्रश्न पूछता हूं। दोनों के बीच का एक आवली प्लस एक समय से ऊपर, माने एक आवली प्लस दो समय, एक आवली प्लस तीन समय, यहां से बढ़ाते जाओ 48 मिनट में तीन समय कम तक, यहां सारे मध्यम अंतर मुहूर्त के भेद होते हैं। और यदि अपन एक एक समय ऐसे बढ़ाते जाएं तो अंतर्मुहूर्त असंख्यात प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? असंख्यात प्रकार का। अभी असंख्यात प्रकार तो वहां तो बहुत दूर रहो, एक सेकंड में भी असंख्यात प्रकार के अंतर्मुहूर्त बन सकते हैं। कितने? एक सेकंड में भी असंख्यात। कैसे? कै-, कैसे? एक आवली प्लस दो समय, एक आवली प्लस तीन समय, एक आवली प्लस चार समय। अरे एक आवली प्लस एक आवली कर दो तो कितने अंतर्मुहूर्त? एक आवली प्लस एक आवली कर दो तो कितने अंतर्मुहूर्त हो गए? असंख्यात। एक आवली असंख्यात समय की, और उसमें एक आवली में भी कितने समय? असंख्यात समय। दोनों को जोड़ दिया, माने एक एक समय बढ़ाते हुए, तो दो आवली में ही असंख्यात अंतर्मुहूर्त बनते हैं। तो एक सेकंड में कितने अंतर्मुहूर्त?
ढेरों असंख्यात, और फिर पूरे 48 मिनट के अंदर तो कितने अंतर्मुहूर्त? बहुत सारे अंतर्मुहूर्त हैं। अपन ये सब समझने का प्रयास करना चाहिए। बस एक अपन ने सुन लिया, याद कर लिया कि 48 मिनट सो अंतर्मुहूर्त वो नहीं है। अब यहाँ पर भी जो अंतर्मुहूर्त लिए जाते हैं सब जगह, वो यथायोग्य अंतर्मुहूर्त हैं। इन सब की और विशेष चर्चा अपन क्रमशः करते रहेंगे। अभी का समय अपना, अभी देखो समय हो रहा, फिर उनकी भक्ति का भी लेट होता है, तो अपन कोई आकुलता भले ही ना हो, उधर क्यों आकुलता हो, तो अभी अपन पूरा करते हैं। इस संबंध में आपको कोई भी प्रश्न हो और जो भी, तो आप या पर्ची में लिख के दें, या फिर नहीं लिख पाते तो फिर माइक है ही, तो आप कल भी पूछ सकते हैं और वैसे पूछ सकते हैं। हाँ जी।